आज मैंने असेम्बली में रिलाएंस के प्रमूक श्री मुकेश भाई अम्मा नी इनके एंटी लिया जो उनका निवास थान है इसके बाहर जो एक स्कॉर्पियो मिली जिसमें जिलेटिन था और धमकियों का एक पत्र था इसका मुद्दा उपस्तित किया इस पूरे मामले में कई प्रकार की बाते सामने आई है विशे शुरूप से इसके जो मालिक थे मंसुख हिरेन जिनकी यह गाड़ी थी उन्होंने जिस दिन उनकी गाड़ी चूरी गई जहां उनकी गाड़ी बन हुई वहां से वो क्राफ़र मार्केट आये और क्राफ़र मार्केट में एक व्यक्ति से उन्होंने मुलाकात की वो व्यक्ति कौन है यह इसमें सबसे बड़ी कड़ी है और यह गाड़ी जब वहां स्पॉट हुई तो लोकल पुलीस से पहले पुलीस के अफसर सचीन वाजे यह वहां कैसे पहुचे उन्हीं को वो चिठ्ठी क्यूं मिली ऐसे कई मुद्दे ध्यान में आते हैं विशेश रूप से गाड़ी चोरी हुई वो भी थाना की आयो का घर भी थाना में और इतना ही नहीं तो गाड़ी चोरी होकर जिस रूट से आई और वहां पार्क हुई और साथ में दो गाड़ी एक और गाड़ी आई थी एक स्कॉर्पियो उसके साथ एक सफेद इनोवा ये दोनों थाना से ही आकर वहां पर एक गाड़ी पार्क हुई और दूसरी गाड़ी निकल गई और इतना ही नहीं तो इन्ही सचिन वाजे को आयो करके आपोइंट किया गया और उसके बाद एक टेलिग्राम चैनल पर पत्र मिला किसी जैशुल हिंद इस संगटन का जिसने इसके जिम्मेदारी ली और का हम रैंसम मांगते हैं और हमको इतने हमने बोला उतना पैसा एक क्रिप्टो करंसी नंबर दिया और इसके उपर दिया जाए एड्रेस के उपर दिया जाए वह पूरा एड्रेस गलत था और जैसे ही यह आया दूसरे दिन यह जो तथाकथित जैशुल हिंद है इन्होंने भी एक पत्र जारी किया और उन्होंने इस पूरे चैनल के उपर आये पत्रक को गलट थेराया और उन्होंने का हमारा इससे कोई संबन नहीं है हमने इसकी कोई जिम्मेवारी नहीं लिए वाज़े अगर हम देखें तो जून आट जून दोजार बीस पच्चीस जुलेई दोजार बीस और कई बार यह जो मालिक है इनके साथ इनकी टेलीफोन पर वाच्चित हुई है और आज मैंने हाउस में जिस समय इनाय को यह हैंडोर किया जाए ऐसी मांग की उस समय मैंने यह आशंग का जाहिर की कि यह जो मंसूख हिरेन है यह मंसूख हिरेन को तुरंट सुरक्षा प्रदान की जानी चाहिए क्योंकि यह इसमें की सबसे बड़ी कड़ी है और इनकी जान को खत्रा हो सकता है और अभी अभी पता चला है कि आज अभी कुछ समय पहले उनकी डेड़ बॉली मिली है मुम्रा के एरिया में यह डेड़ बॉली मिली है इससे यह पूरा प्रकरण बहुत ज़्यादा फिशी हो रहा है यह बहुत ही गंभीर हो रहा है हमारी मांग है कि जिस प्रकार के तथ्थे सामने आ रहा है और इसका टेरर एंगल भी जो बताए जा रहा है यह सारी चीजों को देखते हुए इस पूरे प्रकरण को एनाय को हैंड़ किया जाए इस प्रकार की हमारी मांग है तो